नमस्कार दूस्तों स्वागत है आपका न्यूत कर साइस यूटू चनल में आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो आज पास प्रोदूसर फैला हुआ हुआ उसके बारे में हम देखेंगे कि एक आजीब सी एक कोरे की धुंद सी छाय हुई है इस मोख हर तरब दिख में कम हो गई है और एजीब से एक धुंद सी छाय हुई है लेकिन इस धुंद के पीछे कारण क्या है आखिर यह वायू इतनी क्यों पूर्दूसर हो गई है कि वह सांस रेना दूबर होता चला जा रहा है डिल्ली में जैसे आप देखेंगे तो काफी ऐसा नहीं है दिल्ली अगर जो आप देखेंगे तो दूसरी साइड आगर जो आप देखेंगे तो मार्च के महीने में भी आप देखेंगे तो ऐसी घटना है आपको देखने को मिलती है ठेसर अगरा चलते है गहों की खुब कटाई होती है लेकिन तब यह समस्या इतनी विक्राल रूप धार नह देखेंगे और यह समस्या क्यों माई-जून के महीने में या उधर जनरी फररी मार्च में अप्रेल में क्यों नहीं होती उसके बारे में देखेंगे और पूरा इसका विसलेशर करेंगे सुरूबाती ठंडी में यह यह असा क्यू होता है बाकी आप जो आप अवर टीवी अगर आपको देखने को मिल ला होगा एर क्वालिटी इंडेक्स काफी बेकार चल ला है और देखने होंगे पीम टूफाइंड फाइब प्रदूसित हो गये हैं मतलब काफी जदा इनकी आप देखेंगे तो इन्वार्मेंट में बहुत ज़्यादा बढ़ गये हैं जिससे सांस लेने में समस्या हो रही है इसका हम एक वैग्यानिक आधार पर अर्थात कहें क्यों भौगोलिक आधार पर इसका हम पूरा आपको विश्टरत तुरूप से ब हागर लोग देखता है कि सबकुछ प्रole これ करता है भौगोल पूररा अगर्ज में तो हवा उग्याखे चलना यह सब कुछ क्या है il istvy घ्यादा ताप। कि तंपेचर ज्यादा होगा वहाँ पर दाब अधिक कोगा ए अर्था दीन ए लो प्रेसल अगर जो है अर्थाथ निम्रेन नताप आप देखेंगे तो हाई TEMPERATUR होगा अर्था hunt लो प्रेसर तो हाई टमप्रेचर और हाई प्रेसर तो लो टमप्रेचर यह दोनों बाते आप याद रखे लो प्रेसर तो हाई टमप्रेचर और हाई प्रेसर तो लो टमप्रेचर अर्षाथ निम्न दाप तो जब निम्न दाप होगा तो निम्न दाप की स्थिती में देखेंगे तो ताप मान अधिक होगा और उच्छ दाप की स्थिती में देखेंगे ताप मान अधिक होगा इन दोनों बातों को आप याद रखेगा तो मतलब कहने का मतलब है जब ताप अधिक हो जाता है तो वायू क्या होती है गरम हो जाती है ताप अधिक तो वायू गरम हो जाएगी जब गरम हो जाएगी तो धीरे धीरे उपर क्यों उठना शुरू कर देती है सब कुछ यहीं से बिल्कुल बेसिक चीज़े आप याद रखे तभी आपके समझ में आ जाएगा कि आकिर दिल्ली वगरा लखनों वगरा में ऐसी कंडिशन क्यों है तो जैसे जैसे टमप्रेचर बढ़ता है जब टेसिस टमप्रेचर बढ़ेगा तो हवा क्या होती हलकी हो जाती है और उसमें आप देखेंगे तो जो उसके कड़ें वो दूर जाने लग जाते हैं आप पानी को बते हुए देखें जब पानी बलता क्यों राएं से जब पानी जब उबलता थो नीचे पानि-बनाटे हुए देखें तो बल नीचे के और अधिक हो जाता है। हो जाता है तो जब यह विद्ग हो जाता है तो हवा क्या ह CorporateÓi उठाना सुरू कर देती है उपर क्या टे पूठ जाती है काफी त्वक्ति हैं शुर्णि जाती है इसी है य्थे आप देखे tyre जब टंप्रेचर सहर का ज्यादा बना रहता है तो जो यह मैंने सहर बना रखा और यह कहा है गाउं का परिद्दस यह कहा है सहर है यह कहा है गाउं है इन दोनों फिगरों को आप बना लीजे या समझ लीजे भी इसी के जरिये में आपको पूरा समझा देंगे कि कैसे होता है सहर में जब temperature अधिक होता है तो इसके हवा क्या होगी उपर क्योर जाएगी हवा क्या होगी उपर क्योर जाएगी उपर क्योर जाने के बाद में ये क्या होगी जब हवा जब उपर गरम हवा उपर क्योर चली जाएगी यहां पर देखेंगे तो कई कार खाने वगरा लगे होते हैं गाड़ियां वगरा काफी चलती है तो यहां पर काफी यदा गर्मी हो जाती है तो उसके उपर एक दीप सा बन जाता है अर्था उस्मा दीप जिसको बोलते है तो इसको आप याद रखेगा हीट आइलेंड के नामस जानते हैं यह उसके उपर एक सहरों के उपर बन जाता है और जब यह सहरों के उपर बन जाता है हीट आइलेंड तो आप देखेंगे तो सिफ अगर जो इसमें आप देखेंगे सिफ उसमा ही उसमा होती तब तो चलो ठीक था लेकिन उसमा के साथ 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 इसमें बहुत से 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 पार्टिकल्स होते हैं आप देखेंगे धूल वगरा इतनी खराब होती तो आप कोई गाड़ी चलती तो दूल उड़ती है तो कहने का मतलब यह कि जब यह सब प्रक्रियां वगरा धूमा वगरा भी क्या होता है इसके साथ ऊपर उठता चला जाता और यह भी क्या होता है आस्मान में यह आ जाता है तो यह क्या होता है कि अजीब सी एक लेयर सी जमने लगती है आपको एक चीजे दिखाई पड़ेंगी इसी को हम जब यह अभी अगर जो जो तापमान आया था तो इसको हम तापी दूइब कह दिये अथा जो प्रदूसर गुम्मद इसको बोल देते हैं वही यह तापी दूइब जिसमें उपर के और क्या होगा प्रदूसर के कड़ा आ गया इससे सो प्रदूसर गुम्मद का निर्माड हो गया लेकिन जब यह उपर क्यों यहां की जब हवा जो थी वह उपर उठ गई अर्था गरम हवा जो थी वह ऊपर उठ गई तो इसका इस्थान लेने के लिए गाउन की तरब से क्या होगी या आस पास इससार की जो चेत्र में प्रेशर नगरी चेत्र अब लोग है इसकी यहाँ temperature अधिक हो गया तो यहाँ पे low pressure हो गया यहाँ पे temperature अधिक तो इसलिए हवा चलना सुरू कर देगी अधिक से कम क्योर अर्थात यहां से क्या होगी हवा इस तरफ आना सुरू कर देती है गाओं से इस तरफ आना सुरू कर देती है तो यह क्या होगी चक्री करम चलता रहता है इस तरीके से लेकिन इसमें जिम्मेदारी सन वगरा की कैसे होती है सूर वगरा की इसमें कैसे भाग लेते हैं अर्था को फिप कह सकते हैं इसने लहीं है इसाड़े तेश डिगरी ना अंट साथे इसवी सहे जब ईक्वेटर आप जानते हैं कि जब सूर्ज करक्रेखा पर अर्था जो यह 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 कैंसर लाइन है और यह एक्वेटर है और यह कैप्रिकॉर्ण है यह कैंसर लाइन अर्था जब करक्रेखा पर जब सूरज आ जाता है करक्रेखा पर तो जाने हैं कि जब तंप्रेचर अधिक होगा तो वह क्या होती हवा काफी तेजी से ऊपर उड़ जाती काफी उचाई पर चली जाती है इसलिए जब काफी उचाई पर चली जाती है तो यह हवा जो मैंने बताया था जो गुम्मद बन रहा है अर्था जो प्रदूसर गुम्मद है यह काफी उचाई तक चला जाता है हवा क्या होत साउथ हमेस्टियर में जाता है अधा जब दच्छडी गोलार्द में सूरज चला जाता है अक सितम्बर अक्टूबर नॉम्बर के महीने में जब सूरज इस तरफ चला आता है तो यहां पर जो क्योंकि यहां पर क्या हो रही तिर्ची केरे पड़ रहे हैं लिप उतना हाइड नहीं उपा रहा है जब तम पेचर हाइड नहीं हो पा Raha TWO यहां की जो हवा है वह सुप्रेशे 2 पराकर के रुप जाएगी अर्था सब्सक्राइब सकड्र हई उसका भी हाइगा और सटरौ अर्षा यहां पर जब हावा परा नहीं हो तो जो प्रदूसर माल नीजे जैसे पहले जो हवा थी वो एक किलो मीटर तक उपर उठ जा रही थी माल नीजे जैसे दो किलो मीटर तक उपर उठ जा रही थी गर्मियों के मौसम में यह जो हवा वगरा जो प्रदूसर वगरा था यह से कहा तक पहुंग जा रहा था क्योंकि यहां पर जो pressure था वो high था स्थरी pressure जो था वो लोग था temperature high था temperature क्या था high था लेकिन जैसे ही यहां पर सूरज जब दच्छडी गोलाव में पहुंचेगा तो जो यह temperature यहां का क्या होगा कमी रहेगा हावा जो 2 km तक उपर उठ जा रहे थी ये अप कितने पर रह जाएगी मानलीजे पांसो मीटर तक रह जाएगी तो जो प्रोदूसर के कड़ थे वह पहले तो 2 km तक पहले हुए थे उपर तक इसलिए आपको भूँ जँधा विजिबल नहीं दिखते थे गहाता तो बहु जद्धा को धुन्द का रूप नहीं लेपाते थे लेकिन जब घट करके मालिजए इतनी दूरी पर सवकड थे मालीजे क्या हो गए सवकड थे उक्जामपल की रूप में बता रहा है दो किलो मीटर में तो दो किलो मीटर में सवकड होए तो काफी दूर तक आपको चले के तो दिखाए नहीं पड़े लेकिन जब यही सवकड पांसो मीटर में आ जाएंगे तो आपको काफी जदा इनकी विजिबिल्टी अथात कहेंगे कि धुन्दसी नुकसान जदा करेंगे आपको चीजे सब कुछ दिखाई देगा कि ऐसा हो गया है तो यह चीज़ याद रखेगा जो विजिबिल्टी है काफी कम हो जाती है और आपको एक धुन्दकी लेरे दिखाई पड़ती है लेकिन बात यह है कि यह नॉमर के महीने की चीज़े आप तो को संभ में आ गया हूँ कि नॉमर में यह ऐसा क्यूं होता है लेकिन और भी इसमें चीज़े हैं कि आज पास की कौन CAC प्रक्रियाय होती है जिनकी वज़े से यह ऐसी कंडिशन और ज़्यदा प्रभावकारी हो जाती है जिसमें हम देखेंगे तो एक्जामपल की तोर पर ले लिजे दिल्ली दिल्ली है दिल्ली के आस पास पर हर्याडा का चेतर पंजाब का चेतर आप ले लिजे मान लिजे यह दिल्ली है वह यह क्या हर्याडा पंजाब का चेतर है तो हर्याडा पंजाब के चेतर में क्या हो रहा है मान लिजे खुब पराली वगरा जो जलाई जा रही है इसलिए होता है क्योंकि आज कल क्या होगा मसीनہ बगए आती है ये पीड़ है तो पहले क्या होता था किसान जो पूरा काट लेते थे यहां से और काट کر करके उसको इपिटाइ कर ली जाती थी धान की तो दान अलग और उसका जो साथ में बराली निकलती लेकिन अब क्या होता है इसको गाओं में पईरा बोलते हैं तो यह क्या होता है यह अलग हो जाता था इसको चारे के रूप में यूज कर लिया जाता था लेकिन जब आजकल जो मसीने जैसे धान काटने की मसीन आती है वो क्या करती है इसको यहीं से काट देती है उपर उपर क काट देती और यह वाला जो हिस्सा है वो बचा रह जाता है जो यह वाला हिस्सा बचा रह जाएगा उपर उपर का पेड़ कर जाएगा तो इसको किसान दुबारा तो काटेंगे ने इसको क्या करेंगे काटेंगे तो हैं ने इसको दुबारा क्योंकि यह यूजलिस है वाइख कर लिया ते क्योंकि अगर जोतेंगे और उसमें खर्च ज्यादा आता है ज्यताई कर दी जाया अगर चलाने इसे को खर्च नहीं होता और यह उनकी बज़त हो जाती है लेकिन अब बात ही है कि यहां पे दिली पे छेतर को अब ले लिजे और दिली के आसपास के छेतर को ले लिजे तो दिली के आसपास जैसे मैंने बात करूं हर्याडा या पंजाब के अगर जो हम बात करें तो इस छेतर में जो पराली जलाई जाती है तो दिली में क्या है दिल पेडिर से क्यांती हो जब चेटर ही पराली तो इसले ने जा रहे है आप रहता हाई किसखी तो नामे आसपास के च्छेतरों की तुना में जो मैं यहां पर समझाने कि आपको कोसित कर रहा हूं आसपास की तुल्नामी क्योंकि दिली में इंडस्टी लेरी आधिक होने की विए से यहां पर बहुत सी इसी क्रिया होती जिनकी विए से बहुत सी गैसे वगरा निकलती है इतना पॉलूसन है और आप देखें गाड़िया वगवाई बहु से धुमा वगवाई निकलता तो यहां का टमप्रेचर हाई होजाता है और बिल्कुल यही जो प्रोदूसर गुमद है यह सहर के उपर बन जाता है जब सहर के उपर बन जाएगा यहां की हवा उपर कर उट जाएगी तो इसका इस्थान लेने के लिए आस पा जाता है उसको एक मार जाता है दिली का तो जिए वो जाता है इस तरिके से मुढ़ जाता है जो आल siis करेगा है उसको उसको यहीं मिल गया इसलिए वह क्या करेगा बुर्स कर जाएगा और हई प्रेशर से लो प्रेशर की जो रहे दुवां दिली की और पहुंच जाता है तो दिली के जैसे वह दिली के चेतर कोजा तो सीजी बात है पॉलूसन फैलाएगा यह पहलाएगा ये तो बातों गई है पाराली वगरा जलाने क्वेशी सरह दिली होता है और बहुत सी लोकल वगरा भी इ इस लो प्रेसर की और आता है क्योंकि यहां का जो लो प्रेसर बनने की वेस्ट जो धूमा था वो ऊपर उठ गया है क्योंकि यहां पर उपर आप देखेंगे तो तापी दूइप उपर बन चुका है लेकिन अब आया देखते हैं यहां का जो धूमा था वो धूमा आ गया और और यह धूमा जब इस चेतर में आ गया यह बहुत ज़्यादा ऊपर तो यह भी नहीं उठ पाएगा क्योंकि ऊपर तो आ लेडी टंपरेचर लो है ही तो यह धूमा वहां की हवा में मिल जाता है और उस हवा में मिलने की वे से क्या होता है काफी ज़्यादा पॉलूशन फैल होता है क्योंकि टंपर्चिर लोग इसी छेतर में होता है कि सुरच क्या घिंख वर mice के जा रहा है कि तो यह दिया आपको समझ में आ गई होगी कि ऐसा होता है है अब आए देखते हैं और इसक्यागे की प्रिक्लिया क्या होती है देखे अब ये क्या होगा गुम्मद जो बनी थी ये गुम्मद क्या होगी अब ये ये जैसे ये गुम्मद क्या होगी ये बन गई किसी सहर के ऊपर क्या होगी ये गुम्मद बन गई है ये क्या पलूसन की गुम्मद है पलूसन की गुम्मद है लेकिन जब कभी हलकी सी भी ह हवा चल जाए आप देखते हैं कि अगर जो हलकी सी हवा चल जाए या बारिस हो जाए तो जो पुरूशन पूरा है यह इसमें बारिस की बूंदे क्या करती है इसको नीचे गिरा देती है जो छोटे-छोटे पार्टकिल होते हैं धूल के धूमे के यह सब क्या होंगे नीचे चले आएंगे और आपको कुछ साफ मौसम दिखता है बारिस होने के बाद लेकिन अगर जो धूमा चल जा अगर हवा चल जाती है तो जो प्रदूसर गुम्मद है वह सीधे ना बन करके कुछ इस तरीके से बन जाता है अर्थात यह हवा की दिस्षा में मुर जाता है उपर तो यह चीज आप समझ गए होगे अब आए और चीजों को भी हम देख लेते हैं कि आखिर गाओं में भी ऐसी कंडिशन है गाओं में आखिर ऐसा क्यों नहीं होता है गाओं में गाओं में ऐसा इसलिए नहीं होता है क्योंकि गाओं अगेरा में आप देखेंगे तो और प्लस फॉग अर्था धुमा और फॉग इसके बारे में हम कुहरा भगर कैसे बनता है ठंडियां के मौसमें कैसे उतर दाई उसके बारह में मैं चैचा करेंगे इस मौग के बारे में यह तो मैंने आपको प्रोडूशर का ऐसा बता दिया कि कैसी होता है लेकिन स्मोग के ब म passt की कर चेंडिंज्ट से नंए किन ओड़ कि उयुकत ne तो वहां पे टंप्रेचर रहीत नहीं हो पाता है किसकी तुल्णा में सहरों की तुल्णा में इस वजह से क्या होती है गाओं की तरब से हबागों की उर जो है मैं वह सहरों की और काफी तीजीस चलना है तक्राने की वज़े से क्या हो जाता है कि टक्राने की वज़े से यह हवा काफी धीमे हो जाती है तो इसलिए इन दोनों की तुलना में यहां पे हवा कम चलती है और इन दोनों में तापांतर का अंतर क्यों है यह भी हम देख लेते हैं मानने जैसे example के तोर पे आप देखिए अगर जो मैं बता रहा हूँ इसमें से आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो मैं comment करके बताईए मैं उसका तुरंद आपको उत्तर दूँगा अब देखिए जैसे माल लीजी ये building है ये क्या building है और ये कोई खेथ है यहां पर क्या है ये कोई सुरियोदे यहां पर हो रहा है ये क्या है सन है सुरियोदे हो रहा है अब बताईए इस पे ज़्यादा इसको ज़्यादा हीट मिलेगी या इसको मिलेगी ये कोई बहुमंजला इमारत है जो सहर में बनी हुई है और ये कोई मैदानी छेतरे खेत है सुबह का मौसम है अब बताइए सुबह के मौसम में किसको ज़्यादा हीट मिलेगी तो यह देखते हैं इसको मिलेगी या इसको मिलेगी आप बताइए उत्तर में दीजे कि दोनों में हीट किसको ज़्यादा मिलेगी तो सीधी बात है इस पर क्या हो रही, सीधी किरने पड़ती है इस वज़े से क्या होता है, इसको हीट भी ज़्यादा मिल जाती है अब दूसरी बात लेज़े, आप बात करें मान लेज़े दिन की हम बात करें, तो मान लेज़े ख़डी दोपहर है, ये हो गई बिल्डिंग और ये हो गया ये, माली जी ये कोई खेत है अब बदाए किसको ज़्यादा हीट मिलेगी, यहां पर है सन ये हो गई बिल्डिंग, ये हो गई ये तो आप देखेंगे तो दोनों को लगबग बराबर मिलेगी, दोनों में क्या औरी बराबर मिल रही है क्योंकि इनकी जो छत है छत को तो मिली रही है और खेत को भी बराबर मिल रही है अर्था दोनों की तुलनातमक दस्टी से देखेंगे कि सहर का टंपेचर बढ़ने के पीछे कारण क्या है तो आप खेत में आपको एक तो ये तिर्ची किर्णे भी खुब अच्छे से इनको मि हो जाता है ये सहर और ज्यादा गरम हो जाता है अब बात करते हैं इस मौक की और इस मौक के बारे में अथा धूम्र कोहरा के बारे में लेकिन एक इसमें और बात मैं आपको बता दू कि एक चीज आपको दिमाग में और भी आती होगी मान लीजिए आप किसी दिली में रहत या किसी वैसे सहर में रहते हैं, तो जब आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे धूप निकलती है, धूप निकलती है धूप निकलने के बाद में क्या होता है कि एकbersuыш दूंद चाटने लग जाती है अर्था जो visibility आपको کم हो गयी थी वो दिखने लग जाती है आप देखने लगा जाता है लेकिन जैसे ही साम हो जाती है साम के 5 बजेंगे 4-5 बजने लगेंगे सुर जैसे ही ढूबने की स्थती में आने लगेगा अजीब से फिर धूं दचाने लगती है तक स्मॉक तेजी होने लगता तो आक Legisl用 है यह बिल्कुल वही है क्योंकि जब दिन का समय आता है तो दिनके समय में ढूट थोड़ा गो तो आपको इसको cog गelas इसको तो पूरी हवा का जो यह जो पूरा धूम्र कोरा चाया हुआ था यह क्या होगा जिपसका टंपरेचर बढ़ेगा तो यह हलका सा ऊपर उड़ जाएगा ऊपर उड़ जाएगा यह उपर उड़ जाएगा तो आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन जैसे इसाम होंगी सुरज शुने वाला वशाएगा शूरिया का समय गाड़ा फिर से लूगत जाएगा जैसे नेने ते लगे गा कि इसका टम्परेचर डाउन हो गया जाये बारी यह फिर नीचे की ओर आ जायेगा और नीचे की ओर्या करके building वगेरा के आसपास आपको खुब दिखना सुरू हो जाएगा तो दिन और साम के आप दोनों के compare करेंगे तब ही आपको यह चीज़े आपको समझ में आ जाएंगी दिन और रात में यह comparison करके देखेगा यह बिल्कुल दिन और रात का ठंडी और गर्मी में कंप्रिजन करके देख सकते हैं ठंडी और गर्मियों में अर्थात मार्च के महीने को मालने अगर यहाँ पर गर्मी का टाइम और नॉम्बर के अर्थात दिन का टाइम और नॉम्बर के टाइम को मालने की जो साम का टाइम है तो दोनों में तुलना कीजिए बीलकुल वैसी सेम चीजे दिखते हैं अब हम बात करते हैं स्मों की कि इसमों क्या होता ँ कि यह स्मों क्या है आए देखते हैं स्वार है क्या चीज फिरह अथा इसमोंisstा 2 closer tapawo और भूखर का मिसड़ क्या क्या लाता है इसमा अगर भूखर फ्लस कोरा भधर याद करके क्या होता है को अओध ईया कैसे जो समझ लेते हैं है कि कोरे के अलग अलग प्रकार है लेकिन एक बेस्क तौर पर अब इसे को देखते हैं तो आप देखिए माल नहीं जेसे यह दिन दिन के समय जैसे टमप्रेचर बढ़ता है तो जैसे माहल की यहां की वह आपनाली लेकर के उपर कि चली जाे गी नमी लेकर के ऊपर के उचली जाएगी लेकिन रात में जैसे ही टमप्रेचर कम होगा तो यह क्या होगी छोटी-छोटी बुंदो का रूप धार कर लेगी अर्थात यह क्या होगी वेपराइज हो जाएगी इनकी विज़े से क्या होगा जो यह भाप के रूप में उपर क्लें दिन के समयमें के कोहरे का रूफ दार कलिए को और कोहरे लेकिन कोह्रे में जानाता एस मॉग पहल Luigi कनestro यह क्या धु diverγाओं और कोईरे का का कहलाताहां लेकिन यह इस्मॉग खतरनाक क्यों यह सोह on समदीद बिमारियां उगर्णा बहु زाइद हो जाते आप इसमें काता है आपको देखने को मिलेगा फोटो kemical smog तो फोटो kemical smog क्या होता है उसके बारे में भी आपको बता दे आजेसरे मांनुड यह रात के समय में जितनी भीडोतू और चलती थी में लगारियां तो कρεί गाडियां वगरा चली गाडियां वगरा चलने के विए से बहुत सारा धुमा वगरा उपर गया धुमे में आप देखेंगे तो यह सो टू है और बहुत सी ऐसी गैसे वगरा रहेंगी यह क्या करेंगी आसमान में तेरती रहेंगी इनमें आप देखेंगे तो किसी भी छेतर म यहां पर बहूँ से सही गैसों के सासत वास्थी सब मुल जाता है तो आसो जो ह्ता है X2 जो है वह जल के साथ की रिया वह सपया करके क्या बना लेता है है क्वेले सोफ़ुर की यह सफियुर्णे निकली भी H2O था अर्थात जल था उससे अभरकिया करके H2SO4 मना लेगा जो क्या हो जाएगा एक अमल हो जाएगा लेकिन बाद में और आगे के दोरान जब देखेंगे तो जब सबह RS of सभे मौता है तो इस पे अपर ट्बूआ ने की विजए से यही जो दुंद कंपर नीचे गिर लगता है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो संज में आया होगा वीडियो संज में आया है तो आप कमेंट करके बताईए आपको इसमें क्या नहीं संज में ये भी बताईए सब कुछ डिपेंड करता है किस पे एक बार में हलका साथ आपको पूरा मैंने बताया इसको एक बार समरी बता दू जब सुरद उतनायर किस्तिती में होता है तो उपर टंप्रेचर लोग हो जाता है इस ओर टंप्रेचर हाई होने की वेश से हवा काफी उचाई तक उपर उड़ जाती है हवा क्या होती काफी यहां का जो जितनी भी जो पार्टिक्ल वगरा थे प्रदूसर थे यह क्या होते काफी उचाही तक उपर उठ जाते हैं अर्था पूरी हवा उपर उठ जाती है लेकिन जैसे सूरज दच्छनाय की स्थिति में आता है अर्था साथ हमिस्पेर में आ जाता है तो सूरज देखा पर क्या होता है कि टंप्रेचर यहां पर लो जाता है टंप्रेचर लो होने की वज़े से हवा उपर नहीं उठ पाती है हवा उपर नहीं उठने की विज़े से क्या हो जाता है कि यहां पर प्रेसर के हमेशा हाई बना रहता है इसलिए पूरा प्रेसर हाई होने की व आप देखेंगे तो लखनौ के छेतरों में आपको देखने को मिलेगा विजिविल्टी बिल्कुल ना के बराबर है और हर तरफ प्लूशन आपको देखने को मिल रहा है यह कुछ फोटो जगरा हैं सब लखनौ के फोटो हैं मैंने खुद कीची हैं तो इनको आप देखेगा यह सभी आपको देखेंगे तो हर तरफ ऐसी कंडिसन बनी हुई है कि ऐसा लगता है कि पूरा एरिया ही पूरा ऐसा प्लूशन है सांस लिले में बीमारी होती इससे बचाओ के लिए मैं आपको बता दू कि मास्क वगरा का यूच किजिए घर वगरा की खिर्कियां वगरा बंद करिए अना वस्ते सुबह टहलने में ना जाएए सुबह टहलने की वज़े से आपको और ज्यादा बीमारी हो सकती क्योंकि सुबह के समय में प्लूशन सबसे ज्यादा हो जाता है तो इन सब चीजों को ध्यान रखें और आसपास हरियाली रखें आप देखेंगे कि ज जैसे ठंडी बढ़ेगी जैसे ठंडी बढ़ती चली जाएगी तो आइए यह प्रदूसर कम होता चला जाएगा लेकिन ऐसा क्यों है वह भी एक मिट थोड़ा मैं बता दूँगा आपको यह जान लीजे कि जैसे ठंडी बढ़ेगी वह कम कैसे हो जाएगा मैंने बताया कि जो कोहरा होता है वो धीरे-दीरे क्या होता है नीचे की ओर चलता है यह क्या होगा कोई जान है कि थर्मल इन्वर्जन हुआ है इसके वेसे क्या होगा कोहरा वगरा क्या होता है नीचे कोहरा बन जाता है और इससे वज़े से क्या होता है नीचे आना सुन हो जाता है लेकिन जब कोहरे की परसेंटेस ज्यादा हो जाती कोहरा जब और ज्यादा अधिक हो जाता है तो जितना धूमा वगएरा है अधात कहें जितना पॉलूसन वगएरा यह सब सबको नीचे लेकर के चला आता है यह सब जितने पार्टिकल थे एक वर्सा के रूप में सबको नीचे लेकर के चला आता है तो सिप बच जाता है इसमाग नहीं बच जाता है इसलिए भयावा इस्तिति आपको नॉंबर के महीने में दिल्ली की दिख रही है आने वाले समय में आपको करीव तीन से जन्वरी के महिने में आपको के लिआ्प हो जायेगा यह ऐसा क्यूं हो इस स्माग के उस्ड़क के ओपराव हर जाएगा और जू फॉरा नीचे नीचे बैट जाएगा और पांधू कि समय पũी पल सїंगए नीन आपको अजीब सी धूल वगयरा दिखेगी और अजीब से काले-काले पाट किल आपको देखने को मिलेंगे वह क्या है को धूआ वगयरा के कड़ हैं अगर जो पूरी पती पर जम जाएंगे तो प्रकास संसलेटर की क्रिया को बाज़ित कर देते हैं इसमें से पानी के छड़ अंदर भी नहीं आपाता है और इसका टमपरेचर धीरे-धीरे डिक्रीज भी होने लग जाता है सहर का लेकिन सहर में इतनी ज्यादा क्रिया इतनी ज्यादा होती है कि टमपरेचर डिक्रीज नहीं हो पाता है और सुरस च्याने वाली किरने तो नहीं आपाती है लेकिन वह यहीं पर आ कि से करता है इस से रिलेटेट मेरे दो वीडियो को देखिएगा एक मैंने वीडियो बनाया है ओजोन प्रत के ओपर दूसरा बनाया है मैंने greenhouse effect के उपर एक आप वायू producer के उपर देखेगा मैंने इस वीडियो में किसी भी तरीके से आपको PM 2.5 PM 10 और भी इंसे particles के बारे में आपको चर्चा मैंने नहीं किये ये पर दूसर का एक part है रदाथ वायू producer का separate part है इसके लिए आप मेरी वीडियो देखें मैंने आलेडी वीडियो बना रखें इस वीडियो के link के description मैं आपको वीडियो में तीनों वीडियो आपको दे दूँगा तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है वीडियो अच्छा लगा तो अपने मित्रों के साथ से अर्जरू कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका पुना बहुत-बहुत धन्यवाद